एक वीडियो मिली मुझे जिसमें लिखा हुआ है गली में अल्लाह के नाम पर मांग रहे थे तभी वहाँ पर एक जागरूख हिंदू मिल गया तो देखिए इस जागरूख हिंदू ने क्या किया है कहां से आयो वही कहां से आयो महभू की गली में कौन मुसम्मान हो तो काफरों को मौलम क्या कर रहे हो तुमारे कुरान में लिखा है काफरों से दूर रहो जा पहली बात तो जो यह कह रहा है कि कुरान में लिखा हुआ है कि काफिरों से दूर रहो तो ऐसी बातें लिखी भी यह ठीक है कुरान में लिखा हुआ है कि काफिरों से दूर रहो लेकिन कुरान में जो कॉंटेक्स्ट दिया गया है जो उसका संदर्व दिया गया है कि किस संदर्व में काफिर पूरी तरीके से गलत है क्योंकि जहां पर कुरान का लेखन किया रहा था या फिर अभी तो यह बात ग्यात नहीं है कि कुरान का लेखन किस ने किया है यह माने जाती है एक देवी अपूस्तक है जो के आस्मान से उतर करके आई है तो उसमें हिंदु शब्द का कहीं प्रयोग किया है लेकिन हिंदु काफिर हैं ऐसा कुरान में या इसलाम में बात नहीं कहीं गई है मतलब वो जो है वो काफिर का मतलब नहीं जानता है अगर वो टोपी लगाया है अपने इसलाम धर्म को फॉलो कर रहा है तो क्या वो गुनाह कर दे रहा है मतलब यह जागरूख हिंदू है तो क्या इनकी गली में कोई आ जाएगा टोपी लगा करके तो उसको भगा देंगे ऐसे क्या इसको जागरूख हिंदू माना जाएगा इदर से निकलो यह गली आगे से निकलो और हिंदू मौन दिखनी है तो फूरा वीडियो चला हूँआ को मौन देगा नए लगान जाएगा लिए तो अपनी मौन असे पूरा नजिकान वाउन कोई हिंदू टेगा से निकलो निकटभा करूँआ धाव एगो के शिवागे लिएव तो अपनी आपने जाग न दिखने कंव ना मुसल्मानुस बहुत बहुत बड़ा तोप अपने आपको समझ रहे हैं और यह पीछे एक लोग वीडियो लेकर चलना है इनका वीडियो ग्राफिक कर रहे हैं तो लग रहा है कि हम बहुत बड़ा मीडिया कर्मी वाला काम कर रहे हैं बहुत बड़ा तोप मार दे रहे हैं बहुत इनका मतलब बहुत अच्छा काम कर दे रहे हैं लेकिन दरसल अपना ही नाक कटा रहे हैं और जो हिंदू हिंदू बो लेकिन वो अगर तुम्हाई द्वार पर आये हैं तुमसे अगर भिक्षा बिर्ति मांग रहे हैं तो उनको देना चाहिए लेकिन उसको इस तरह के से अपमाने तकर के भगाना यह हिंदू के धर्म में सोबना ही देता है लेकिन यह उसी का जो है चोला ओड करके हिंदू हिंद हैं मतलब यह काह रहा है हिंदू समाथ जो है मतलब अगर मतलब यह पूरे हिंदू को जो है यह र Ciao जी कार को धाली देनल के Buddhist को धूंग भादृब बताएंगे और June भीक चाहिए देखो रहा है को यह जो रहे है मालिक आप सब रहे हैं आप सब जुआ लग रही हैं और इनसे जाकर थोड़ा ग्यान ऻिए घया से ऐगर आपके वर पर कोई आये तो इसको कैसे भगा दिना है तो थोड़ा जागी है है recorded मतलब आगर आप से आपके घर में कोई आएगा दान दक्षिना वांगने के लिए तो सबसे पहले आप उससे पूछो भई आपका नाम राम है कि रहीम है जब कहेगा नहीं राम है तो उसको दे देना आए तो दान जो है अब चेहरा देख करके और धर्म देख करके दिया मैने मेरा तो मानना है कि ऐसे व्यक्तियों से साउधान रहिए नहीं तो सामप्रदायक दो जो है वो जड़ तक घुश जाएगी किसे सभी के अंदर में समाज के अंदर में जड़ तक घुश जाएगी और सामप्रदाइक दंगे हमारे अयतिहासिक जो परिप्रेक्ष में अगर देखा जाए चाहे सोतंतरता संग्राम में देखा जाए या किसी भी परिप्रेक्ष में देखा जाएं चाहिए अभी कानून कोई भी कानून आता है तो इसमें साम प्रदाइक दंगे ऐसे ही लोग जो हैं फाइलाते हैं तब जाकर के आसाम जलता है तब जाकर के बंबई और दिल्ली जलता है तो इन लोगों से साउधान रही हैं नमस्कार